नमस्कार मित्रों, मेरा नाम pankaj है और आप लोगों का मेरे चैनल basics with pankaj पे स्वागत है। bpscteacher 2.0 की वैकेंसी कंप्लीट हो चुकी है। बहुत कम समय में bpsc ने इसको कंप्लीट किया और रिजल्ट भी ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट का दे दिया। इसके लिए bpsc को बधाई। bpsc बधाई का पात्र भी है। बिना क्वेश्चन पेपर के लीक हुए, बिना किसी विवाद में, प्रोसेस, प्रोसेस विवाद में आए, जो दिखता है बाहर से उसको, अ, टी-, पूरे प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया। अतुल, अतुल सर को इसके लिए बहुत बहुत बधाई। लेकिन इसके साथ ही bpsc में कई तरह के प्रॉब्लम्स हमें दिखे as a aspirant, as a candidate, as a mentor. तो मेरा फ़र्ज बनता है कि आप लोगों को बताया जाए और ये प्रश्न आ भी रहे हैं मेरे पास। पहला सवाल ये है कि ये पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 के बेसिस पे कटऑफ का निर्धारण, अ, देने की आवश्यकता क्यों पड़ी? इसको अगर देना ही था तो पहले क्लियर क्यों नहीं किया गया? दूसरा प्रश्न यह है कि यूआर में जब ऑलरेडी सीट इतनी कम है, उसमें भी रिजल्ट की संख्या हम लोग को कम क्यों दिख रही है? 242 सीट थी, फीमेल का हटा दिया जाए तो 170 मेल के लिए, फिर भी सीटों की संख्या यूआर में जो सेलेक्टेड है, अ, 130 है के अप्रॉक्स हैं, एग्जैक्ट डाटा यही है। उसमें भी, अ, अ, फ्रीडम फाइटर, डिसेबल्ड सब हैं, उसमें फीमेल भी हैं। तो क्यों, क्यों हमें कम दिख रही है? तीसरा सवाल ये है कि आप ठीक है एससी कैटेगरी की सीटें ज़्यादा थी तो ज़्यादा दिख रही हैं और बाकी कैटेगरी जो ईबीसी ओबीसी हैं इसमें सीटें कम हैं, तो सीटें कम क्यों हैं सर? रिजर्वेशन एक जरिया हो सकता है, रिजर्वेशन जरिया ही है जॉब देने का, तो उसको रिजर्वेशन का बहाना बनाकर आप सीट क्यों कम दे रहे हैं? ठीक है, एससी में सीटें ज़्यादा थी तो बाकी कैटेगरी में भी इनफ सीटें होनी चाहिए थी। हो सकता है सीटें खाली ना हो, लेकिन डीवी के दौरान, ज्वाइनिंग के दौरान बहुत सारी सीटें खाली रह गई थी, उसको आप इसमें ऐड ऑन कर सकते थे। उसको bpsc 3.0 के लिए क्यों बचा के रखा है? चलो ठीक है, बचा के भी रखा है तो अब उसमें देख, उस वो भी आएगा, हम लोग देख लेंगे। इसके अलावा जब सीट कम थी, ठीक है, आपने, अ, आपको नहीं मिला, वो डिमांड नहीं मिला, आपने नहीं ऐड किया, एजुकेशन डिपार्टमेंट नहीं, नहीं भेजा, तो मेरा कहना है कि सीट जब कम थी तो पेपर को आसान क्यों करना था? जनरली हम लोग पेपर को आसान इसलिए करते हैं, हम लोग कटअप बहुत जाए, मतलब 100 नंबर का अगर एग्जाम हो रहा है ना, 80 कटअप जाए तो 80 कटअप जाएगा तो हम 90 भी कटअप कर देंगे ना, तो कोई भरोसा कर लेगा कि नहीं नहीं पेपर आसान था, 90 कटअप गया। पेपर कोई आसान तो होता ही नहीं सर। उसके बाद एक और सवाल है, जब एक तरफ आप पीसी में कहते हो कि हमारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर ने सिक्सटी सेवेंथ bpsc के फाइनल रिजल्ट में पोस्ट प्रेफरेंस और कैटेगरी को एडजस्ट करके मात्र 40 मिनट में रिजल्ट दे दिया, तो क्या उसी तर्ज पे आप 1% 1 रिजल्ट bpsc 3 2.0 में नहीं दे सकते थे?
बिल्कुल दिया जा सकता था, वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एडजस्ट कर लेता। तो मुझे तो लगा कि एक तरफ से अगर आप तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जो भी bpsc एक संस्था है उसके अध्यक्ष हो, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि एक तरह से आपने कहा कि मैं दे सकता हूँ लेकिन मैंने दिया नहीं। उसके बाद आप कहते हो कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट दे देंगे। अब सब जो अभी होना था अभी उसमें तो बहुतों का कल्याण हुआ नहीं, सप्लीमेंट्री रिजल्ट का क्या लोग वेट करेंगे। पिछली बार भी आप सैंतालीस सौ की जगह सत्ताईस सौ का ही एग्जैक्ट डेटा याद नहीं, उतना ही सप्लीमेंट्री रिजल्ट दिया। तो ठीक है, अब जो भी हो गई चीज़ें हो गई, लेकिन प्रोसेस बहुत ही कॉम्प्लेक्स रखा गया, बहुत कम समय में किया गया, हड़बड़ी दिखी। और इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं, जो जेन्युइन कैंडिडेट हैं, बहुत सारे जो ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, और ये अचीवमेंट नहीं है, ये अचीवमेंट नहीं है। मुझे तो ये पॉपुलिस्ट अप्रोच ही लग रहा है। ओके, धन्यवाद।